Hello everyone, welcome to Testbook Super Coaching for Bank Exam, and this special session is focusing on top 100 MCQs of month of May. Month of May के सबसे टॉप मोस्ट एमसीक्यूज के ऊपर हम लोग बात करेंगे। पर लेक्चर को शुरू करने से पहले, लेक्चर को स्टार्ट करने से पहले आपको एक बात बताना चाहूंगा कि ये सेशन है, ये सेशन आपके सामने रिकॉर्डेड मैनर में प्रेजेंट किया जा रहा है, ये पॉइंट याद रखिएगा। बट हम सारे 100 एमसीक्यूज के ऊपर बात करेंगे और आपके जो भी आंसर्स है, आपके जो भी कमेंट्स है, ये बिल्कुल आने चाहिए, वो चलने चाहिए, ये बात भी याद रखिएगा। दोस्तों, अब from Monday to Saturday every morning seven o'clock हमारा current affairs का सेशन होता है। बट आज हम इस टाइम फ्रेम में 100 एमसीक्यूज के ऊपर बात करने वाले हैं। तो सेशन की शुरुआत करते, सेशन को स्टार्ट करते, ज्यादा वक्त ना जाया करते हुए, पर उसके पहले आप जल्दी से आ, सेशन को शेयर और लाइक कर दीजिएगा, बड़ी इंपॉर्टेंट चीज है। जी हाँ, अभी एग्जाम्स के नोटिफिकेशन आना शुरू हो चुके हैं। आरआरबी क्लर्क का नोटिफिकेशन, आरआरबी पीओ का नोटिफिकेशन हमारे सामने है, मैनेजर, सीनियर मैनेजर का भी नोटिफिकेशन आ चुका है। If eligible तो आप वहां पे भी अप्लाई कर सकते हैं। सो, पढ़ाई बड़ी ताबड़तोड़ तरीके से करनी पड़ेगी और इसीलिए कोई भी चीज हम स्किप नहीं कर सकते। माना कि मेहनत काफी आप करते, पर उस मेहनत को और थोड़ा सा स्ट्रेच करना पड़ेगा ताकि पोस्ट हमारे पास आ जानी चाहिए। दोस्तों, ये टेलीग्राम चैनल है, आप में से कई लोग इसको फॉलो करते, जो लोग नहीं फॉलो करते होंगे तो जल्दी से इसे फॉलो करना शुरू कर दीजिएगा। यहाँ पे आपको current affairs की सारी इंफॉर्मेशन प्लस सारे नोट्स अवेलेबल हो जाएंगे और प्लस आने वाले सेशंस की भी जानकारी यहाँ पे आपको मिल जाती है। If you want to join batches with us, अगर आपको हमारे साथ बैचेस ज्वाइन करनी होगी तो आप सुपर कोचिंग के प्लेटफॉर्म में आ सकते हैं। वहां पे अलग अलग गवर्नमेंट एग्जाम्स की बैचेस अवेलेबल है। इन बैचेस में एनरोल करने के लिए ये कोड आप यूज करना मत भूलेगा, P U S H P A K is the name of the code, जो आपको अच्छा सा डिस्काउंट प्रोवाइड करेगा। तो स्टार्ट करते हैं। जी हाँ, ये रिवीजन का ही सेशन है because month of May को हमने काफी डिटेल में डिस्कस किया था। अब उसके एमसीक्यूज के ऊपर एक बार बात कर लेते हैं। तो सबसे पहला एमसीक्यू आपके स्क्रीन के ऊपर ये रहा। According to Center for Monitoring Indian Economy, what is the unemployment rate of India in April 2023? Because uh, एक महीने बाद वाला ये डेटा हमेशा होता है। सो मई मंथ में ये न्यूज हमने कवर की थी। CMI, Centre for Monitoring Indian Economy, जिसका हेडक्वार्टर मुंबई के अंदर है, तो इनके हिसाब से इंडिया का जो अनएम्प्लॉयमेंट रेट 8.11% पे है, ऐसा इनके द्वारा मेंशन किया गया। ये एक प्राइवेट अथॉरिटी है, बट गवर्नमेंट के साथ मिलके काफी सारा डेटा प्रेजेंट करती है, तो इनके द्वारा ये अनएम्प्लॉयमेंट रेट का डेटा प्रेजेंट किया गया। Next question, India signed an MOU with which country on the industrial research and development cooperation with the focus of several key technology areas? Technology के एंगल में इंडिया का किस कंट्री के साथ एमओयू साइन हुआ ताकि industrial research as well as development के एंगल में काम किया जा सके। सो यहाँ पे कौन सी कंट्री है, जल्दी से आंसर कमेंट सेक्शन के अंदर डाल दीजिए, देखते हैं कितने लोग इसका आंसर करेंगे।
जी हाँ, answer of this question is India and Israel. जी हाँ, इजराइल के साथ हमारा यह एग्रीमेंट साइन हुआ था। जेरूसलम इज द कैपिटल, आप वहां पे देख सकते हो बेंजामिन नेतन्याहू साहब का फोटो आपको दिख रहा होगा मोदी साहब के साथ। सो इस कंट्री के साथ हमारा एग्रीमेंट साइन हुआ है। जल्दी से मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा कि इजराइल का करेंसी क्या है, बिकॉज कैपिटल के ऊपर तो हमारी बात हो गई, हमने पीएम साहब कौन है इजराइल के उनके बारे में भी डिस्कस कर लिया। जल्दी से आंसर कर दीजिएगा, what is the capital, sorry what is the currency of Israel, जल्दी कमेंट सेक्शन के अंदर। जी हाँ <clears throat> दोस्तों, अभी तक अगर सेशन शेयर नहीं किया होगा तो एक बार जल्दी से सेशन को शेयर कर दीजिएगा ताकि हमारे बाकी भी दोस्त जल्दी से जुड़ जाए। जी हाँ, चलो फाइन, मैं आगे बढ़ता हूं। Next, India's Bharti Airtel has signed a binding term sheet for merger with which of the following countries telecommunication company? हमारा जो भारती एयरटेल है बड़ा फेमस कंपनी है, मल्टीनेशनली काम करता है, यूके के अंदर भी है, साथ में अफ्रीकन कंट्रीज के अंदर भी है। यूके में वन वेब के साथ उनका टाई अप है, हमने लास्ट टाइम डिस्कस किया था। तो अब किस कंट्री के टेलीकॉम कम्युनिकेशन कंपनी के साथ इनका मर्जर हो रहा है, और यहाँ पे बात की जाएगी श्रीलंका। श्रीलंका एंड <clears throat> हम बात करते हैं Dialog is the name of the Sri Lankan company, बड़ा फेमस ये टेलीकॉम कंपनी, आपने कई बार क्रिकेट मैचेस के वक्त में शायद ये देखा होगा, ये स्पॉन्सरशिप भी प्रोवाइड किया करता था किसी जमाने में श्रीलंकन क्रिकेट टीम को। तो जी हाँ, एयरटेल और डायलॉग इस कंपनी के बीच में अभी मर्जर की बात हो रही है। एकदम सही आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ जाते हैं। Which state government has launched the fiscal, sorry, the facial recognition system for inner line permit system? Now, uh, facial recognition system launch किया इनर लाइन परमिट सिस्टम के लिए, बिकॉज इस कंट्री के अंदर uh, कई बार आउटर uh, इन्फ्रिंजमेंट काफी ज्यादा होती है, तो इसी एंगल में सिस्टम क्रिएट किया गया। और यहाँ पे बात करेंगे मणिपुर के अंदर। मणिपुर में आपको ऑलरेडी पता होगा प्रॉब्लम चल रही है फिलहाल, तो उसी प्रॉब्लम को स्टार्ट होने से पहले ये कॉन्सेप्ट लॉन्च किया गया था। सो मणिपुर में थोड़ा सा इशू है, तो उम्मीद करते हैं कि एज सुन एज पॉसिबल सारी प्रॉब्लम्स मणिपुर में सॉल्व हो जाए, हमारे जो मणिपुर के भाई बहन है जल्दी से एक शांति से वहां रहना शुरू कर दे। सो, जी हाँ, मणिपुर के सीएम और मणिपुर के गवर्नर का नाम जल्दी से एक बार कमेंट सेक्शन में डाल दीजिए। Who is the chief minister of Manipur as well as governor of the state of Manipur. फटाफट आंसर कमेंट सेक्शन में आने चाहिए। जी हाँ, तब तक हम नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ जाते हैं। Which of the following ministry has recently launched विवाद से विश्वास स्कीम? विवाद से विश्वास का ये सेकंड पार्ट हम लोग कहेंगे बिकॉज इसके बारे में लास्ट ईयर के बजट में ही अनाउंस किया गया था। सो, विवाद से विश्वास का बेसिकली पर्पस ये होता है, जो टैक्सेशन इश्यूज है उन सारे इश्यूज को as soon as possible solve किया जाए, उसके जल्दी से जल्दी सॉल्यूशन निकाले जाए। अब टैक्सेशन की बात की तो आप समझ में गए होंगे यहाँ पे कौन से मिनिस्ट्री की बात हो रही है। जी हाँ, निर्मला जी के फाइनेंस मिनिस्ट्री की बात करेंगे, स्पेशली टैक्सेशन इश्यूज के एंगल में इसकी बात की जाती है। निर्मला जी के पास एक और मिनिस्ट्री आती है जिसका नाम आप यहाँ पे देख सकते हो, corporate affairs is the name of the ministry.
जिसके बारे में यहाँ पे पॉइंट मेंशन किया गया है। एक और चीज दोस्तों, यहाँ पे ना मैंने लिंक डाल के रखी हुई है, पीआईबी का एक लिंक है जो इसी विवाद से विश्वास के बारे में रिवीजन के पर्पज में आप इस, इस लिंक को जरूर ओपन कर सकते हैं। फिलहाल हम इस सेटअप में इसे ओपन नहीं कर पाएंगे, पर आप जरूर उसे रिवीजन कर सकते हैं। Next, Indian Institute of Foreign Trade celebrated its diamond jubilee on its 60th foundation day. Where is the headquarter of IIFT? IIFT का हेडक्वार्टर कहाँ पे? Indian Institute of Foreign Trade. 1980s में इस इंस्टीट्यूट को क्रिएट किया गया था हमारे फॉरेन ट्रेड को लेके, हमारे इंपोर्ट एक्सपोर्ट को लेके ये काफी अच्छे से काम करता है। तो इसका जो हेडक्वार्टर है दोस्तों, it is in New Delhi. New Delhi के अंदर इसका हेडक्वार्टर है, ध्यान रखेगा। 1980, 1980 में इस इंस्टीट्यूशन को बनाया गया। अब यहाँ पे निर्मला जी का फोटो आ गया, it was, it is by mistake. Foreign trade की जब भी बात करेंगे तो कॉमर्स मिनिस्ट्री का रोल होना चाहिए, पीयूष गोयल साहब का फोटो यहाँ पे एक्चुअली होना चाहिए था, पर बाय मिस्टेक यहाँ पे निर्मला जी का फोटो आ गया है। कोई बात नहीं, आगे बढ़ते हैं। The two-day meeting of foreign ministers, the Shanghai Cooperation Organization has started in which state? Foreign ministers का मीटिंग था एससीओ का, बड़ा इंपॉर्टेंट मीटिंग है। इवन पाकिस्तान के भी मिनिस्टर्स ने यहाँ पे शिरकत की, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट अचीवमेंट था हमारा, because Pakistan was not ready to join this meeting, but they finally decided to join and this meeting was in Goa. Goa के अंदर इस मीटिंग को ऑर्गेनाइज किया गया था, तो एससीओ के सारे मेंबर्स यहाँ पे देखने को मिले, तो ये भी पॉइंट याद रखिएगा। यार एक, एक पॉइंट जल्दी से कमेंट सेक्शन में डाल दीजिए, गोवा के सीएम कौन है और गोवा के गवर्नर कौन है। वैसे उनका यहाँ पे इन्वॉल्वमेंट थोड़ा कम ही था, because SCO की मीटिंग में हमारे एक्सटर्नल अफेयर्स मिनिस्ट्री का रोल यहाँ पे रहेगा। जयशंकर साहब ने इस मीटिंग को, अ, चेयर किया था। Santiago Pena elected as a president of which country? किस कंट्री के प्रेसिडेंट के तौर पे इनका रिसेंटली, अ, इलेक्शन में जीत हुई? जी हाँ, देखते कितने लोग आंसर करेंगे, फटाफट आंसर कर दीजिएगा। आ, जी प्रमोद सावंत सर ये गवर्नर है, सॉरी वो सीएम है गोवा के, एंड श्रीधरन पिल्लई सर गवर्नर है गोवा के। यहाँ पे आंसर is yes, Paraguay की बात करते हैं। पैराग्वे लैटिन अमेरिकन कंट्री है। ऑस्कन्स, sorry, Asuncion is the capital of this country. Paraguay Latin American country, Asuncion इसका कैपिटल है। And Guarani is the name of the currency. Currency का नाम थोड़ा सा अलग है, यही भाषा का भी नाम है उस कंट्री के, गौरानी इसकी बात की जाती है, and Asuncion is the capital. चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ जाते हैं। Indian origin Ajay Banga has been appointed as the next president of the World Bank. He is the former CEO of which company? ये किस कंपनी के सीईओ हुआ करते थे? ये क्वेश्चन आपके सामने है। सिंपल सा क्वेश्चन है, ऑब्वियसली आप आराम से इसका आंसर कर पाएंगे, दिक्कत नहीं जाएगी आपको। जी दोस्तों, Yes, very good, Mastercard. Mastercard की बात करते हैं, इंडिया में ही इनका जन्म हुआ है, इंडिया में इनकी पढ़ाई हुई है and then he went to USA, काफी बड़े-बड़े कंपनीज में काम कर चुके हैं। मास्टर कार्ड के ये सीईओ थे, उसके बाद चेयरमैन भी बने और अभी अज-, इनको वर्ल्ड बैंक का प्रेसिडेंट अपॉइंट किया गया है। So Indian origin person become the head of the World Bank is a very very big and very good achievement for the country. World Bank में चीफ फाइनेंशियल ऑफिसर के तौर पे अंशुला कांत मैम काम करती है। ये चीज हमने लास्ट टाइम भी डिस्कस की थी। दोस्तों कमेंट सेक्शन में जल्दी मुझे बताइएगा वर्ल्ड बैंक के अंदर कितनी ऑर्गेनाइजेशंस आती है और वर्ल्ड बैंक ग्रुप के अंदर कितनी ऑर्गेनाइजेशंस आती है। जल्दी से आंसर कमेंट सेक्शन में डाल दीजिएगा। वर्ल्ड बैंक ग्रुप कितनी आती है, दो, उनके नाम जल्दी से बता दीजिए वर्ल्ड बैंक के अंदर। ओके, वर्ल्ड बैंक ग्रुप के अंदर पांच आती है, तो उन पांचों के भी नाम बता दीजिए। वैसे दो के नाम बता दीजिए तो आपको बस तीन के नाम एक्स्ट्रा ऐड करने, जल्दी फटाफट कमेंट सेक्शन में डाल दीजिएगा। How many persons have won the UNESCO World Press Freedom Prize? UNESCO का वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम प्राइज ये, आ, किस कंट्री के द्वारा, सॉरी, आ, ये प्राइज किसने जीता हुआ है? यस, ये क्वेश्चन बड़ा इंपॉर्टेंट रहेगा, आ, जल्दी से आंसर कर दीजिएगा, देखते कितने लोग आंसर करेंगे। जी हाँ, ये तीन लोगों के द्वारा जीता गया, तीनों के नाम एक बार देख लेते हैं। सो यहाँ पे देख सकते हैं नीलोफर, अ, हमेद, then, अ, इलाही मोहम्मदी एंड नरगिस मोहम्मदी, इन तीनों की बात करेंगे। ये ईरान के, अ, ये ईरान के जर्नलिस्ट है जो फिलहाल जेल में, वहां पे जेल में कैद है, अ, पर इन्होंने ईरान के उस, अ, जिस तरीके से महिलाओं को ट्रीट करते हैं उसके अगेंस्ट इन्होंने आवाज उठाई एंड इनको इस अवार्ड से नवाजा गया। आगे बढ़ते हैं। Who has, uh, become the 11th woman in India to achieve international master title? International master title जीतने वाले 11th, uh, Indian महिला का नाम यहाँ पे पूछा गया है। जी जल्दी से आंसर कर दीजिएगा। Yes, answer of this question is, uh, Vantika Agrawal की बात करेंगे। एब्सोल्युटली। एक और क्वेश्चन मैं आपको पूछता हूँ, रिसेंटली इंडिया के जो ग्रैंड मास्टर है उनका भी नाम कमेंट सेक्शन में डालिए कि रिसेंटली इंडिया के कौन से ग्रैंड मास्टर बने हैं और उनका नाम जल्दी से कमेंट सेक्शन में डाल दीजिएगा। आगे बढ़ते हैं। Coal miners day is celebrated every year on which day? Coal miners day की बात करें, कोल माइनिंग जो होता है उसकी यहाँ पे बात की जाएगी। प्रहलाद जोशी साहब के पास हमारे देश में कोल मिनिस्ट्री, माइनिंग मिनिस्ट्री आती है और फोर्थ ऑफ मई को ये डे हम लोग ऑब्जर्व करते हैं। जी हाँ, यहाँ पे आप देख सकते हो thousands of worker put their lives to risk while working in the coal mines. Uh, so water conserve and you feel water conservation is difficult, kind of a question asked by them. So environmental way plus coal miners है, उनकी सेफ्टी भी रखनी है, इसी एंगल में इस डे को ऑब्जर्व किया जाता है। Next question, इंटरनेशनल फायर फाइटर्स डे हम लोग कब ऑब्जर्व करते हैं? ये एक और क्वेश्चन आपके सामने कि इंटरनेशनल फायर फाइटर्स डे को कब ऑब्जर्व किया जाता है। जी हाँ, इसका सेलिब्रेशन भी फोर्थ ऑफ मई को होता है और ये इंटरनेशनल फायर फाइटर्स डे है, काफी बड़ा रोल है, काफी रिस्की जॉब है, तो उसी डे को हम लोग ऑब्जर्व करते हैं। Ranjit Guha recently passed away, he was at the age of hundred. Who was he? ये कौन थे? बड़े फेमस है, नो डाउट अबाउट दैट। काफी लोगों ने इनकी लिखी हुई बुक्स पढ़ी होगी, इनके लिखी हुई चीजों को पढ़ा होगा। राइटर तो but obvious, but historian, historian है, हिस्ट्री के काफी बड़े जानकार, काफी बड़े तज्ञ, उनके द्वारा काफी किताबें भी लिखी गई। तो राइटर तो नहीं कहेंगे, हिस्टोरियन कहेंगे, बिकॉज हिस्ट्री के एंगल में इनका काफी बड़ा वर्क रहा है और उस वर्क को ऑब्वियसली लिखा तो जाता ही है। सो इनका रिसेंटली देहांत हुआ। Next, Maharashtra's Deputy Chief Minister Devendra Fadnavis has recently unveiled a statue of a Maratha warrior King Chhatrapati Shivaji Maharaj in which country? किस कंट्री में? इस कंट्री में इनका विजिट हुआ था और वहीं पे इन्होंने इस स्टैचू को अनवील्ड किया। The answer of this question is Mauritius की बात करेंगे। मॉरिशस काफी ज्यादा एफडीआई मॉरिशस से इंडिया में आता है, आ, तो इसी मॉरिशस के पोर्ट लुइस में यहाँ पे ये स्टैचू अनवील्ड किया गया by Devendra Fadnavis, who is the deputy CM of Maharashtra. Mauritian rupee is the currency of this country. Next, चलो देख लेते हैं। Which ministry has signed MOU with the RITS Limited to accelerate the solid waste and use water management? के इस एंगल में किसके साथ टाई अप किए गए? सो यहाँ पे सॉलिड वेस्ट और यूज वाटर मैनेजमेंट की बात हो रही है। वैसे भी हमारे स्वच्छ भारत अभियान 2.0 के अंदर हम इसी टॉपिक के ऊपर कई बार बात करते हैं, कई बार डिस्कस करते हैं। दोस्तों यहाँ पे आंसर है ministry of housing and urban affairs, Hardeep Singh Puri साहब की मिनिस्ट्री है और इसी मिनिस्ट्री का यहाँ पे टाई अप हुआ है so that we can manage the solid waste and the use water management. वैसे क्वेश्चन बहुत ईजी है, ज्यादा डिफिकल्ट नहीं जाएगा, स्वच्छ भारत मिशन का ही ये पार्ट है। Next, Sub bank has launched its own AI chatbot named as a Giga Chat. ये बैंक एग्जैक्टली किस कंट्री से बिलोंग करती है? सब बैंक की बात करेंगे। Yes, so this bank belongs to which country? जी हाँ, it's a Russian bank, Russia की बैंक है और इन्होंने अपना खुद का एक गीगा चैट लॉन्च किया हुआ है to give competition to the chat GPT. वैसे भी आपको पता है रशिया हमेशा से इस मामले में बड़ा स्ट्रांग रहा है। जब कोविड वैक्सीन की बात हुई थी तब भी इन्होंने अपने वैक्सीन को सबसे पहले लाने की कोशिश की थी, ये भी आपको अच्छे से पता होगा। चलो दोस्तों next question, what is the rank of India in the world press freedom index? ये बड़ा इंपॉर्टेंट है। अभी हमने थोड़ी देर पहले प्रेस फ्रीडम के अवार्ड्स की बात की थी, इंडिया का रैंक क्या है? इंडिया का रैंक ऊपर जाने के जगह थोड़ा नीचे आ रहा है। नॉर्वे सबसे टॉप मोस्ट कंट्री है और पिछले सात सालों से वही टॉप पे चल रही है। India rank is bit worrisome, one sixty first rank पे इंडिया आता है वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम इंडेक्स पे। रिपोर्टर्स विदाउट बॉर्डर्स नाम की एसोसिएशन है जिनके द्वारा ये रैंकिंग कैलकुलेट की जाती है और उसमें year by year India's rank is going down, which is a very worrisome concept. Norway यहाँ पे सबसे टॉप पे आता है, आयरलैंड सेकंड नंबर पे, डेनमार्क थर्ड नंबर पे, स्वीडन यहाँ पे फोर्थ नंबर पे है। Next question, Finance Minister Nirmala Sitharaman ji attends the 56th annual general meeting of the Board of Directors of the Asian Development Bank in which country? जी हाँ, आंसर कर दीजिए कमेंट सेक्शन के अंदर कि किस कंट्री में इसे अटेंड किया गया। एशियन डेवलपमेंट बैंक का हेडक्वार्टर वैसे मनीला के अंदर है। 1966 में एडीबी को क्रिएट किया गया था। तो इनका जो एनुअल जनरल मीटिंग है was organised in South Korea. South Korea, Seoul is the capital of this country. जल्दी से कमेंट सेक्शन में मुझे बताइएगा साउथ कोरिया का करेंसी क्या है। एडीबी एशियन डेवलपमेंट बैंक बड़ी इंपॉर्टेंट है। आ, जी जल्दी से आंसर कर दीजिएगा। Yes, won is the currency of this particular country. चलो next is from the banking. Which bank has introduced the digital distribution platform Smart Sathi to connect business correspondents and the business facilitator to the bank? Smart Saathi ये कंसेप्ट है, बिजनेस करस्पॉन्डेंट और बिजनेस फैसिलिटेटर, इनको जोड़ने के लिए ये डिजिटल प्लेटफॉर्म शुरू किया गया। बहुत इंपॉर्टेंट है आज की डेट में। बिजनेस करस्पॉन्डेंट ये वही है जो अलग-अलग दूर दराज के एरिया में जाके बैंक अकाउंट्स क्रिएट करने के लिए, फाइनेंशियल इंक्लूजन करने के लिए बड़ा, बहुत बड़ा रोल प्ले करते हैं। बिजनेस फैसिलिटेटर्स जो होते हैं बेसिकली जो बड़ी-बड़ी बिजनेस इंस्टीट्यूशंस है, अ, उनके साथ टाई अप करके थोड़ा सा इन्वेस्टमेंट के एंगल में ये लोग वर्क कर सकते हैं। तो यहाँ पे एचडीएफसी बैंक ने इस कॉन्सेप्ट की शुरुआत की है, ध्यान रखिएगा। ओके, यहाँ पे हमारे, अ, फाइनेंस सर्विसेज के सेक्रेटरी डॉक्टर विवेक जोशी भी प्रेजेंट हैं। हमारा अ, फाइनेंस मिनिस्ट्री में डिपार्टमेंट ऑफ फाइनेंशियल सर्विसेज है और department of financial services financial inclusion के ऊपर काफी बड़ा काम करता है। उसी के सेक्रेटरी विवेक जोशी सर भी, अ, उन्हीं के हाथों से बेसिकली इसकी शुरुआत की गई। एचडीएफसी बैंक ये one of the, uh, domestically, domestic systematically important bank है इंडिया की। एसबीआई और आईसीआईसीआई के अलावा एचडीएफसी भी डीएसआईबी कैटेगरी के अंदर आती है, domestic systematically important bank. Okay, Shashidhar Jagdishan sir इस बैंक के फिलहाल एमडी सीईओ है। Yes, Vanessa uh, Hudson has been appointed as the new CEO of the Qantas Airlines. Qantas Airlines ये किस कंट्री से बिलोंग करती है, ये क्वेश्चन आपके सामने है। जी हाँ दोस्तों, आंसर कर दीजिएगा, ये एयरलाइंस एग्जैक्टली किस कंट्री से बिलोंग करती है, ये क्वेश्चन आपके सामने है।
Ji, answer of this question is Australia. Australia की बात करेंगे। यार जल्दी से मुझे बता दीजिए, अभी रिसेंटली एक रैंकिंग आई थी कि सबसे बेस्ट एयरलाइंस वर्ल्ड की कौन सी है, वर्ल्ड की सबसे बेस्ट एयरलाइंस कौन सी है, नाम बता दीजिए। और वर्ल्ड की सबसे best airlines in environmental angle कौन सी है, उसका भी नाम बता दीजिएगा जल्दी से कमेंट सेक्शन के अंदर। जी हाँ, वर्ल्ड की सबसे best airlines is New Zealand air और वर्ल्ड की सबसे बेस्ट एयरलाइंस जो एनवायरमेंट एंगल में काम करती है, इथिहाद की बात हमने लास्ट टाइम की थी, यूएई क्या है, सो एनवायरमेंट एंगल में इथिहाद और नॉर्मल पूरे ओवरऑल में न्यूजीलैंड एयरलाइंस सबसे टॉप में आती है। जी हाँ, Who has been confirmed with the BAFTA Fellowship, the highest uh, accolade bestowed by the British Academy of Film and Television Art. BAFTA ये यूके से बिलोंग करता है, इनके द्वारा फेलोशिप दी गई। एक इंडियन ओरिजिन एक्टर है मीरा सयाल, इनको ये अवार्ड, ये फेलोशिप प्रोवाइड की गई। बाफ्टा का one of the biggest fellowship ये होता है, ध्यान रखिएगा। चलो दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ जाते हैं। Who has become the first Indian to complete the prestigious Golden Globe Race? बहुत इंपॉर्टेंट है, इनको सिल्वर मेडल मिला है। गोल्ड में क्रिस्टीन नौशाट की बात करेंगे, वो जो साउथ अफ्रीका से बिलोंग करते हैं। तो गोल्डन ग्लोब रेस बेसिकली ये कम से कम पूरे वर्ल्ड में समुंदर में घूमने का एक काइंड ऑफ रेस होता है। जिनको गोल्ड मिला उन्होंने 288 डेज लगाए थे पूरा कवर करने के लिए। और यहाँ पे इंडिया के जो अभिलाष टॉमी है, ये पहले नेवी के, नेवी में काम कर चुके हैं, इन्होंने एक नियर अबाउट कुछ दस दिन एक्स्ट्रा लिए है जो गोल्ड विनर है। सो पहली बार यहाँ पे गोल्ड अवार्ड एक महिला को मिला जिनका नाम क्रिस्टीन है, साउथ अफ्रीका से बिलोंग करते हैं, और सिल्वर इन्हें मिला है अभिलाष टॉमी सर को। लास्ट टाइम इसी रेस में इनकी जान जाते जाते बची, पर वापस again he recovered and again उसी रेस में उन्होंने पार्टिसिपेट किया। देखिए ये बहुत बड़ा एक, एक मोटिवेशन है, एक हौसला है, एक कॉन्फिडेंस है कि भाई करके दिखाना है। माना कि एक बार गिर गए, माना कि एक बार फेल हुए, पर वापस एक बार उसी जोश के साथ स्टार्ट हुए and he completed this race. Not only completed, he got the silver medal also in this particular race. So देखिए uh, इनकी तो जान जाते जाते बची है। हमारी एक एग्जाम नहीं निकलती, हम इतने डीमोटिवेट हो जाते हैं, हम इतना निगेटिव थॉट प्रोसेस में जाते हैं और जिससे बना बनाया पूरा खेल बिगड़ जाता है, क्योंकि आपकी मेहनत एक निगेटिव थॉट प्रोसेस से पूरी खराब हो सकती है। जो मेहनत आपने की उसे स्ट्रीमलाइन करो, जो मेहनत आपने की उसमें कहाँ कमी थी, वहां पे क्या क्या एग्जैक्टली गलत हुआ, उसे स्ट्रीमलाइन करो। देखिए सक्सेस आपके पास रहेगा। तो ये याद रखिए, आरआरबी में इसको जरूर यूज कीजिएगा। Who has won the gold medal International Shooting Sports Federation Shotgun World Cup in Cairo? Cairo के अंदर वर्ल्ड कप था, तो किसे गोल्ड मेडल यहाँ पे मिला है? So medal is to Mairaj Ahmad Khan. He got the gold medal in this Shotgun shooting championship. जी हाँ, which cricket team has qualified for the Asia Cup 2023 after winning the ACC men's premier cup? Asia cup के लिए भी क्वालिफाई हुआ है। एशिया कप में नॉर्मली हम बात करते हैं कि इंडिया, पाकिस्तान, श्रीलंका, बांग्लादेश ये कंट्रीज रेगुलरली दिखती है। अब यहाँ पे एक और कंट्री इंक्लूड हो जाएगी, दैट इज नेपाल। नेपाल के टीम ने यहाँ पे जीत हासिल किया and they qualified for this Asia Cup. आगे बढ़ते हैं। The first edition of the Asian India Maritime Exercise has started in which country? ये कहाँ पे स्टार्ट हुआ, जल्दी बता दीजिएगा। एशियन इंडिया मैरीटाइम एक्सरसाइज के ए I M E इसे नाम दिया गया। हमारी दो शिप्स ने इसमें पार्टिसिपेट किया था, INS Delhi and INS Satpura. ये दो शिप्स इंडिया से पार्टिसिपेट की थी and it was organised near Singapore. Asian Association of South East Asian Nations की बात करते हैं तो इन के साथ ये हमारा एक्सरसाइज था। आ, इसका नाम याद रखिएगा ए I am E. यहाँ पे भी क्वेश्चन आपके लिए बन सकता है। दूसरी बात, हमारी दो शिप्स है, आईएनएस दिल्ली और आईएनएस सातपुरा ने इसके अंदर पार्टिसिपेट किया था। जी हाँ दोस्तों, next question, who is the author of the book title Collective Spirit and Concrete Action? इस बुक के राइटर का, इस बुक के ऑथर का नाम यहाँ पे पूछा गया। Who is the author of this book called as a Collective Spirit and Concrete Action? जी हाँ, this book is written by Shashi Shekhar Vempati. इनकी ये बुक है। शशि शेखर वेम्पति पहले प्रसार भारती के हेड हुआ करते थे। तो बेसिकली मोदी साहब ने जो मन की बात में बातें की है, उन्हीं सारी बातों को यहाँ पे कलेक्टिवली मेंशन किया गया है बाय the Shashi Shekhar Vempati, ध्यान रखिएगा। So he was head of the Prasar Bharati earlier. World Press Freedom Day, हमने इंडेक्स भी देख लिया, हमने अवार्ड भी देख लिए। थर्ड ऑफ मई को ये डे ऑब्जर्व करते हैं और इस बार का थीम पूछा गया था, theme shaping a future of rights, freedom of expression as a driver for all other human rights. So yes, very important है ये डे, बहुत इंपॉर्टेंट है। हम इस डे को बहुत लाइटली लेते हैं, specially when it comes to India, because जितना प्रेस फ्रीडम रहेगा उससे समझ में आता है कि देश में कितना फ्रीडम है, देश में कितना आर्टिकल नंबर 19 सही तरीके से वर्क कर रहा है। कॉन्स्टिट्यूशन की बात करते हैं, फंडामेंटल राइट्स, आर्टिकल नंबर 19 बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। अगर आपका प्रेस गवर्नमेंट एंटिटीज से डरता है कि आपका प्रेस अगर फेक न्यूज दे रहा है, आपका प्रेस अगर सर्टन रिलीजन के एंगल में ही बार-बार बात कर रहा है, या आपका प्रेस, अ, सारी इंपॉर्टेंट चीजें छोड़ के बकवास बातों पे डिस्कशन कर रहा है, तो प्रेस फ्रीडम नहीं है, बिकॉज किसी ना किसी का डर आपको सता रहा है। तो इसीलिए ये बहुत मैटर करेगा। एनीवेज, वर्ल्ड अज्मा डे हम लोग कब ऑब्जर्व करते हैं? This is another question for you कि वर्ल्ड अज्मा डे हम लोग कब ऑब्जर्व करते हैं। जी हाँ, इसे normally first Tuesday of May को ऑब्जर्व किया जाता है। First Tuesday of May every year हम इसे मनाते हैं, बिकॉज अगेन एयर पोल्यूशन जिस कंट्रीज में ज्यादा है उस कंट्री में ये काफी ज्यादा मैटर करेगा, काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ जाते हैं।
Science 20 engagement group meeting on the universal holistic health began in which state? Science 20, S20 की हम लोग बात कर सकते हैं, G20 के अंदर इसे ऑर्गेनाइज किया गया था एंड इट वाज ऑर्गेनाइज्ड, जी हाँ, इन लक्षद्वीप, लक्षद्वीप के अंदर इसे ऑर्गेनाइज किया गया। यूनियन टेरिटोरी है तो हमने G20 के मीटिंग्स में यूटीज के अंदर भी उसे ऑर्गेनाइज किया, जो काफी इंपॉर्टेंट पॉइंट हमारे लिए बन जाता है। Next, India will join the International Civil Aviation Organization Carbon Offsetting and Reduction Scheme for International Aviation and Long-Term Aspirational Goal, uh, from which year? ध्यान दीजिए, बहुत इंपॉर्टेंट है। India will join the International Civil Aviation Organization Carbon Offsetting Reduction Scheme for International Aviation and Long-Term Aspirational Goal. So यहाँ इसे कब तक हमें, uh, अचीव करना, तो 2027 की बात की है। अ, ये बहुत इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है इंटरनेशनल सिविल एविएशन ऑर्गेनाइजेशन, जिसका हेडक्वार्टर मॉन्ट्रियल के अंदर है। तो इनके साथ मिलके ये लॉन्ग टर्म के गोल्स सेट करने की बात हमारे सिविल एविएशन मिनिस्ट्री सिंधिया साहब के द्वारा की गई। Who has launched the revamp CGTMSE scheme in Mumbai? This is another very very important. चलो आप में से कोई जल्दी से मुझे बता दे कि CGTMSE का फुल फॉर्म क्या है। जी हाँ, जल्दी से, तब तक एक चीज हम कर लेते हैं। जी हाँ, जल्दी से। Yes, answer of this question is Narayan Rane, because यहाँ पे एमएसएमई की बात हो रही है and, uh, yes you people are right. यहाँ पे credit guarantee fund trust for the micro small enterprises की बात हो रही है। Credit guarantee trust for micro small and enterprises की बात हो रही है। नारायण राणे सर यहाँ पे एमएसएमई मिनिस्टर, उनके द्वारा इसे रिवैम्प किया गया। स्कीम वैसे पुरानी है और स्कीम के अंदर माइक्रो और स्मॉल इंटरप्राइजेस को फंडिंग प्रोवाइड की जाती है, तो उसी फंडिंग के एंगल में, उसी फंडिंग को और सही तरीके से इंप्लीमेंट करने के लिए इसकी शुरुआत की गई, या it was in news recently. ठीक है, ध्यान रखिएगा। आ, यस, मेरे ख्याल से यहाँ पे लिंक ओपन हो गई है, तभी भी लिंक ओपन कर सकते थे हम, चलो कोई बात नहीं। आप यहाँ देख सकते हैं, आ, यस, देखिए guarantee approve during the 23, one crore zero four seven eight one की guarantee, growth in the convergence 87%। So यहाँ पे कुछ पॉइंट मेंशन किए गए। देखिए उद्यमी मित्र, मुद्रा, एमएसएमई, ये सारे ऑब्वियसली इसके साथ जुड़े हुए के इसके साथ जुड़े हुए, तो सीजीटीएमएसई की यहाँ पे बात की जा रही है। एक बार इसके अबाउट में चले जाते हैं। देखिए up to 5 lakh, up to 50 lakhs, up to 5 crore तब तक की यहाँ पे गारंटीज मिल जाती है। अगर 5 लाख की गारंटी है तो 85% तक का, आ, रहेगा, 75% तक की गारंटी रहेगी और यहाँ पे भी 75%। सो अलग-अलग इंडस्ट्रीज के लिए, माइक्रो इंडस्ट्रीज कैसी है, कौन से स्टेट में काम करे, उसके हिसाब से भी आपकी गारंटी यहाँ पे वैरी करेगी। So this is a scheme and this scheme works under the ministry of MSME, ये भी पॉइंट ध्यान रखिएगा। चलो दोस्तों आगे बढ़ते हैं।
Which company has signed a supplementary joint venture agreement with the Nuclear Power Corporation of India NPCIL for the development of nuclear power project in the country? So किसके साथ यहाँ पे टाई अप किया? आंसर इज एनटीपीसी की बात करेंगे। 1975 में एनटीपीसी बना, तो एनटीपीसी यहाँ पे न्यूक्लियर पावर के ऊपर काम कर रहा है। National Thermal Power Corporation of India right now working on the renewable as well as working on these, uh, nuclear also. तो काफी ज्यादा एक्टिवली आजकल एनटीपीसी के द्वारा काम चल रहा है। Next question. <clears throat> Defense Minister Rajnath Singh sir handed the, uh, over a fast patrol vessel and a landing craft to which a country as a gift. की गिफ्ट के तौर पे किस कंट्री को गिफ्ट, ये दिया गया। अभी हमारे राजनाथ सिंह साहब इस कंट्री में विजिट करने गए थे, तब इन्होंने ये गिफ्ट किया। मालदीव्स की बात की जाएगी। मालदीव्स इंडिया का नेबरिंग कंट्री है और इसी कंट्री को हमने यहाँ पे, अ, पेट्रोलिंग वेसल भी दी है। पेट्रोलिंग वेसल का मतलब है जो नॉर्मली वॉच रखने के लिए एक शिप दी गई है जो उनके कोस्ट गार्ड के साथ काम करेगी। साथ में लैंडिंग क्राफ्ट भी प्रोवाइड किया गया है इंफ्रास्ट्रक्चर के तौर पे। ये गिफ्ट दिया हुआ है, इसके लिए कोई कॉस्ट नहीं। सागर नाम की पॉलिसी हमारे पास है, security and growth for all in the region, उसी पॉलिसी के अंदर इसे इंप्लीमेंट किया गया है। According to RBI, which of the following state has topped the list of the state that highest market borrowing for the third consecutive year? सबसे ज्यादा मार्केट बोरोइंग इस स्टेट के द्वारा की गई। मार्केट बोरोइंग का मतलब है स्टेट डेवलपमेंटल लोन्स, जो, जो लॉन्ग टर्म के बॉन्ड्स, स्टेट गवर्नमेंट इशू करती है और वहां से जो पैसा, अ, लाया जाता है उसे हम नॉर्मली मार्केट बोरोइंग्स कहेंगे। SDL state developmental loans, long term के स्टेट गवर्नमेंट के बॉन्ड्स होते हैं। या जी हाँ, यहाँ पे तमिलनाडु की बात करेंगे, तमिलनाडु, अ, यहाँ पे सबसे ज्यादा बोरोइंग पे है। M K Stalin is the chief minister of the state of Tamil Nadu, ध्यान रखिएगा, अभी ड्यू टू सेंगोल ये फिलहाल न्यूज में चल रहा था जी। Which of the following bank will start an e-distribution network to help the lender achieve its priority sector lending target? Priority sector PSL के टारगेट की बात करेंगे। अ, 40% का ओवरऑल टारगेट होता है पीएसएल का फॉर कमर्शियल बैंक्स, चाहे गवर्नमेंट की बैंक्स हो, चाहे प्राइवेट बैंक्स हो, चाहे फॉरेन बैंक्स हो, सभी के लिए 40% का टारगेट है। दोस्तों अगर आपकी आरआरबी है या स्मॉल फाइनेंस बैंक है तो टारगेट आपका 75% का बन जाएगा। और यहाँ पे answer is HDFC bank. HDFC bank ने यहाँ पे, अ, ई डिस्ट्रीब्यूशन नेटवर्क स्टार्ट किया ताकि टारगेट सही तरीके से अचीव हो सके। जी next question, Which company has become the first general insurance company to accept RBI's central bank digital currency e-rupee for premium payments? अभी इंश्योरेंस कंपनीज ने भी इसके पायलट प्रोजेक्ट में पार्टिसिपेट करना शुरू कर दिया है। अभी रिसेंटली आरबीआई का स्टेटमेंट आया था कि पायलट प्रोजेक्ट में और भी इंस्टीट्यूट्स को इन्वॉल्व किया जाएगा, क्योंकि अभी तक जो रिजल्ट्स आए वो है सही सक्सेसफुल रिजल्ट्स है, पर इसे और थोड़ा आ, हमें इंक्लूसिव एंगल में इंप्लीमेंट करना पड़ेगा। तो पायलट प्रोसेस अभी भी चल रही है। E rupee CBDC central bank digital currency हम लोग कहते हैं, और इसमें रिसेंटली रिलायंस जनरल इंश्योरेंस को भी इंक्लूड किया गया है by the RBI, so that हम थोड़ा सक्सेस रेट यहाँ पे देख सकें। आगे बढ़ते हैं। How much lakh crore rupees of GST are collected in the month of April? In the month of April काफी सक्सेसफुल रहा है और 1.87 लाख करोड़ यहाँ पे अचीव किए गए हैं। यस uh, दोस्तों, एक और क्वेश्चन मैं आपको पूछूंगा, जल्दी से मुझे आंसर कर दीजिएगा कि मंथ ऑफ मई में जीएसटी कलेक्शन कितना हुआ, बिकॉज अभी कुछ दिनों पहले हमारी बात हुई थी, uh, मेरे ख्याल से एक दिन पहले का ही डिस्कशन है कि जीएसटी कलेक्शन कितना हुआ है मंथ ऑफ मई में। सो मंथ ऑफ मई का जीएसटी कलेक्शन, जी हाँ, जल्दी से आंसर कमेंट सेक्शन में डाल दीजिएगा। One lakh fifty seven thousand ninety crore का जीएसटी कलेक्शन है मंथ ऑफ मई का। के सो ऑब्वियसली अप्रैल से कम है, अप्रैल लास्ट ईयर भी काफी ज्यादा था, इस बार भी 1.87 लाख करोड़, तो आज तक का सबसे ज्यादा जीएसटी कलेक्शन ये अप्रैल 2023 में हुआ है। एंड मई की बात करेंगे तो 1.57 90 लाख करोड़ का जीएसटी कलेक्शन है। Who has been appointed as a chief executive officer of the Vodafone? Vodafone के चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर के पोस्ट पे किसे रिसेंटली अपॉइंट किया गया है? जी आंसर इज डेला वाले की बात करेंगे। Vodafone is a UK based company और इसकी यहाँ पे बात हो रही है। चलो दोस्तों आगे बढ़ते हैं। Who has been appointed as a chairman of the Atomic Energy Commission? Atomic Energy Commission के तौर पे किसे चेयरमैन की पोजीशन पे अपॉइंट किया गया है? एटॉमिक एनर्जी कमीशन ये काफी क्लोजली काम करता है पीएमओ ऑफिस के साथ। अजित कुमार मोहंती सर को यहाँ पे अपॉइंट किया गया है, ध्यान रखिएगा। Very very important authority, directly it works with the Prime Minister of India. जी हाँ, who has become the 17th world chess champion after defeating the Russia's N uh, Nepomniachtchi uh, in a tiebreaker? World championship की बात हो रही है और बहुत इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में क्वेश्चन आएगा। पहली बार कोई चाइनीज पर्सन वर्ल्ड चैंपियन बना है, डिंग लिरेन की बात करेंगे। इंडिया में वर्ल्ड चैंपियन बन चुके थे हमारे, जी हाँ, जल्दी से आंसर कर दीजिए किसकी मैं बात कर रहा हूँ। इंडिया के पहले ग्रैंड मास्टर, अब राइट नाउ वो वर्ल्ड चेस फेडरेशन के डेप्यूटी हेड है, डेप्यूटी इंचार्ज है। जी हाँ, विश्वनाथन आनंद साहब की बात करेंगे। Who has become the first Indian men's double pair to win a gold medal at a Badminton Asia Championship? Badminton Asia Championship के अंदर मेंस डबल में गोल्ड मेडल पहले इंडियन टी ये है और काफी बड़ा रिकॉर्ड है इनका। तो यहाँ पे सात्विक साईराज की और चिराग शेट्टी की बात करेंगे। काफी बेहतरीन तरीके से डबल्स में दोनों खेलते हैं and they won the gold medal, the first gold medal for the men's double in Asia Championship. चलो नेक्स्ट पे तरफ जाते हैं। <clears throat> जी हाँ, World Tuna Day. Tuna is the name of the ship, उस, सॉरी शिप कह रहा हूँ, fish is the name of the fish. So World Tuna Day, और ये सेकेंड ऑफ मई को ऑब्जर्व किया जाता है। मोस्टली <coughs> कोरिया, जापान इन कंट्रीज में टूना ये काफी फेवरेबल फिश होती है। Next, which IIT launch a cyber security <clears throat> skilling program under the National Mission on Interdisciplinary Cyber Physical System? चलो आंसर कर दीजिएगा। Which IIT has launched a cyber security skilling program under the National Mission on Interdisciplinary Cyber Physical System? So कौन सा आईआईटी यहाँ पे साइबर सिक्योरिटी की बात हो रही है? सो यस जी हाँ, answer of this question is IIT Kanpur की बात करेंगे। एब्सोल्युटली राइट, आईआईटी कानपुर यहाँ पे इन्वॉल्व है। आईआईटी वाले क्वेश्चंस कई बार डिफिकल्ट बनते हैं, मैंने बहुत बार आपको बताया भी है, तो इसमें रिवीजन करते रहने की बहुत ज्यादा जरूरत रहेगी। Next question, India and which country have agreed to create net zero innovation virtual center? Net zero innovation virtual center, ये सेंटर वर्चुअली काम करेगा, पर यहाँ पे इनोवेटिव आइडियाज डिस्कस की जाएगी ताकि नेट जीरो कैसा किया जाए, net zero means CO2 emission zero कैसे किया जाए। अभी कल की ही बात है, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने 2070 के टारगेट को ऑफिशियली लॉन्च कर दिया कि हम ऑफिशियली 2070 तक नेट जीरो करेंगे, उसमें बाकी कंट्रीज से भी हम इनोवेटिव मदद ले सकते हैं। तो यहाँ पे इसे लॉन्च किया गया यूके के साथ मिलके। जी हाँ, यूके एंड इंडिया ये वर्चुअल सेंटर के ऊपर काम कर रहे हैं। Next question, which UT has organized the two-day Sinthan Snow Festival? ये किस यूटी के द्वारा ऑर्गेनाइज किया गया? बड़ा सिंपल है, स्नो और यूटी, इसमें एक ही आपको आंसर मिल जाएगा, and that is Jammu and Kashmir. हाँ, लद्दाख भी बन सकता है, नो डाउट अबाउट इट, पर यहाँ पे आंसर आपका जम्मू एंड कश्मीर है फिलहाल। Who has addressed the India Calling Conference 2023 organized by the Indian Merchant Chamber in Mumbai? जी हाँ, इंडिया कॉलिंग कॉन्फ्रेंस जो इंडियन मर्चेंट्स है उनके द्वारा इसे ऑर्गेनाइज किया गया था ताकि बिजनेस एंटिटीज को सपोर्ट मिले। India Calling Conference specially focusing on the investment purposes ताकि और इन्वेस्टमेंट इंडिया में आ सके। सो ऑब्वियसली पीयूष गोयल, मर्चेंट्स की बिजनेस की ट्रेड की बात होगी तो यहाँ पे हमारे पीयूष गोयल साहब का नाम बिल्कुल आएगा। दोस्तों अभी तक हमने नियर अबाउट 50 क्वेश्चंस कवर कर लिए और 50 क्वेश्चंस की तरफ हम लोग रुख करेंगे, हम आगे बढ़ेंगे। जी आगे, Which state government has inaugurated the three-day heritage festival which showcased the art forms, dance and cuisines of the coastal state? Recently कौन से स्टेट में ये तीन दिन का फंक्शन ऑर्गेनाइज किया गया था ताकि जो कोस्टल स्टेट है उस कोस्टल स्टेट का आर्ट फॉर्म, वहां के डांसेस, वहां के क्यूजीन्स उसे प्रमोट किया जाए। और कोस्टल स्टेट इज गोवा।
देखिए महाराष्ट्र तमिलनाडु की बात करेंगे, पहले हिमाचल और पंजाब तो कोस्टल स्टेट नहीं है तो उनका तो सवाल नहीं उठता। महाराष्ट्र तमिलनाडु में कोस्टल एरिया है, पर स्टेट्स बहुत बड़े हैं तो वो पूरा स्टेट केवल कोस्टल नहीं मानेंगे, वहां पे लैंडफॉर्म भी है, वहां का भी अलग आर्ट एंड कल्चर है। गोवा एक ऐसा स्टेट है जो पूरा कोस्टल एरिया पे ही डिपेंडेंट है, तो इसीलिए आंसर करना बहुत इजी बन जाता है। डॉक्टर प्रमोद सावंत यहाँ पे चीफ मिनिस्टर है। जी हाँ, who has inaugurated the summit on farm machinery technology organized by the Con- Confederation of Indian Industries and Tractor Mechanization Association in Delhi? ध्यान रखिए, बहुत इंपॉर्टेंट है। हमारे पास मैकेनाइजेशन की सब स्कीम भी है, जहां पे जो अलग-अलग मशीन्स हम फार्मिंग में यूज करते हैं उसके लिए स्कीम काम करती है, जिसके अंदर हम किसान ड्रोन का भी लास्ट टाइम डिस्कशन किए थे। दोस्तों यहाँ पे आपका आंसर इज नरेंद्र सिंह तोमर, जो एग्रीकल्चर मिनिस्टर है, बड़ा इजी रहेगा। Confederation of Indian Industry, R Dinesh sir अभी अभी सीआईआई के नए हेड बने हैं, नए इंचार्ज बने हैं, हमने लास्ट टाइम डिस्कस भी किया था, आपको याद होगा। Next, which state housing board has received a national award for real estate for registering the highest number of home projects with the Real Estate Regulatory Authority? RERA नाम का अथॉरिटी जिसके अंदर हम रियल एस्टेट को रेगुलेट करते हैं। तो कौन सा स्टेट है जिसने सबसे ज्यादा यहाँ पे हाईएस्ट नंबर ऑफ प्रोजेक्ट्स को कंप्लीट किया है, उसको अवार्ड भी दिया गया। मुझे लगा ही था आप में से बहुत लोग यूपी आंसर कर सकते हैं। आंसर यहाँ पे है राजस्थान, यूपी नहीं है, वो थोड़ा सा एडिटिंग के वक्त में वहां पे रेड कलर आ गया है, that doesn't mean that is the answer. So answer of this question is Rajasthan, ध्यान रखिएगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। Prime Minister Narendra Modi has virtually commissioned 91 FM transmitters of capacity of 100 watt in which state? कौन से स्टेट में यहाँ पे एफएम ट्रांसमीटर्स डिस्ट्रीब्यूट किया गया ताकि कम्युनिकेशन के लिए अच्छा रहे और वर्चुअली ये इंप्लीमेंट किया गया। आसाम की बात करेंगे। यस, दीपू इन कार्बी अंगलोंग डिस्ट्रिक्ट के इस एरिया में, क्योंकि कनेक्टिविटी के बहुत इशू आते हैं। कम्युनिटी रेडियो ये बहुत बड़ा और बड़ा फेमस कंसेप्ट है, कम्युनिटी रेडियो, कि वहां की कम्युनिटी उस रेडियो को चलाती है और जो बहुत सक्सेसफुली वर्क भी करता है, उसी पर्पस के लिए ये एफएम ट्रांसमीटर्स यहाँ पे प्रोवाइड करने की बात की गई है। Which of the following country has become the largest recipient of ADB loans? Asian Development Bank के लोन्स का सबसे ज्यादा लोन लेने वाली कंट्री कौन सी? हमने लास्ट टाइम डिस्कस किया था कि एडीबी का जो कॉन्फ्रेंस है वो साउथ कोरिया में ऑर्गेनाइज किया गया था, जहां पे निर्मला जी ने इंडिया को रिप्रेजेंट किया। सबसे ज्यादा लोन पाकिस्तान ने लिए हुए हैं। अगर लोन की बात करें, when it comes to the loan from the ADB, तो that is from the by the Pakistan. आगे बढ़ते हैं, और उनको जरूरत भी थी वैसे। Who has been awarded the prestigious Leipzig Book Prize for the European Understanding in 2023? ये अवार्ड किसे दिया गया? ये अवार्ड जिनको मिला, जो ओरिजिन रशियन ओरिजिन है, मारिया स्टेपानोवा की बात करेंगे, and she got this award. नाम पढ़ के ऐसा लगता है कोई टेनिस प्लेयर होंगे, but she is a very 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 famous writer and she got this award. Russia से बिलोंग करते हैं, पर ऑब्वियसली आज की डेट में रशिया में नहीं रहते हैं, and she wrote about the European culture and all.
इंटरनेशनल लेबर डे और वर्कर्स डे हम कब ऑब्जर्व करते हैं? आईएलओ इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन जिसका हेडक्वार्टर जिनीवा में है, 1919 में उसे बनाया गया था। फर्स्ट ऑफ मई को हम लेबर डे ऑब्जर्व करते हैं पूरे पूरे वर्ल्ड में। आप सबको पता होगा, मेरे ख्याल से बताने की जरूरत नहीं है, बड़ा सिंपल सा पॉइंट है। अभी रिसेंटली हमारे जी ट्वेंटी का एक एम्प्लॉयमेंट वर्किंग ग्रुप का मीटिंग भी आईएलओ के हेड ऑफिस में ही ऑर्गेनाइज किया गया था। लास्ट टाइम डिस्कस किया हमने, जहां पे लेबर मिनिस्ट्री और हमारी स्किल डेवलपमेंट मिनिस्ट्री ने शिरकत किया था। जी हाँ, महाराष्ट्र डे कब सेलिब्रेट करते हैं? महाराष्ट्र एंड गुजरात ये दोनों स्टेट एक ही दिन में 1960 में बनाए गए थे। सो फर्स्ट ऑफ मई 1960 महाराष्ट्र एंड गुजरात दोनों डेज को, दोनों, सॉरी, दोनों स्टेट्स को क्रिएट किया गया था। यस गाइस, आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चंस की तरफ जाएंगे। The who has inaugurated the PCIM and H office portal, ये किसके द्वारा इनॉग्रेट किया गया? Pharmacopoeia commission for medicine and homeopathy की यहाँ पे बात की जाती है। इसका पोर्टल ऑब्वियसली यहाँ पे हम बात करेंगे हमारे <clears throat> सर्बानंद सोनोवाल साहब जो आयुष मिनिस्टर है, आयुष मिनिस्ट्री के वो हेड है, इंचार्ज है। Next question, first ever urban climate film festival ये कहां पे इनॉग्रेट किया गया? पहला first ever climate film festival, obviously urban climate film festival, और जो हमारी अर्बन अफेयर्स मिनिस्ट्री द्वारा ऑर्गेनाइज किया गया, it was organised in Kolkata, इसे कोलकाता के अंदर ऑर्गेनाइज किया गया था, ध्यान रखिएगा। सो क्वेश्चन यहाँ पे भी आपके लिए बन सकता है। एक और चीज देख लेते हैं और कौन से कौन से सिटी में इसे ऑर्गेनाइज किया जाएगा, ये भी एक पॉइंट यहाँ पे डिस्कस कर लेते हैं। आ, जी हाँ, यहाँ पे सिटीज के नाम मेंशन किए थे। जैसे यहाँ पे कंट्रीज तो है India, France, Germany, Poland, USA, this countries are participating के। सो ये फेस्टिवल अभी तो आ, हमने लॉन्च किया इन कोलकाता, इसके अलावा इसे हम मुंबई, न्यू दिल्ली, बेंगलुरु के इन शहरों में भी इम्प्लीमेंट करने वाले हैं। मेरे ख्याल से आ, कुछ गलत डॉक्यूमेंट यहाँ पे ओपन हो गया, जो डॉक्यूमेंट मुझे ओपन करना था, पर कोई बात नहीं, आ, हम उसे एक बार बाद में डिस्कस कर लेंगे रिवीजन के तौर पे, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। Yes, President Draupadi Murmu ma'am has inaugurated the new building of Jharkhand High Court. In which year Jharkhand has separated from the Bihar? कौन से ईयर पे झारखंड ये स्टेट को अलग क्रिएट किया गया था? हेमंत सोरेन सर फिलहाल यहाँ पे चीफ मिनिस्टर है, सीपी राधाकृष्णन सर यहाँ पे गवर्नर है, और 2000 और उसी साल में आ, यहाँ के हाई कोर्ट की भी शुरुआत की गई थी, ध्यान रखेगा। ओके, हाई कोर्ट के यहाँ के चीफ जस्टिस मिश्रा सर है।
जी, which state government has launch Hamar Sughar Laik Abhiyan, भरोसे के सम्मेलन प्रोग्राम में इसको लॉन्च किया गया और इसका नाम है Hamar Sughar Laik Abhiyan is the name of this Abhiyan and ये इसे रिसेंटली लॉन्च किया गया छत्तीसगढ़। भूपेश बघेल गवर्नमेंट यहाँ पे काम करती है और जी हाँ, इनके द्वारा इसकी शुरुआत की गई। Which state government has signed an MOU <clears throat> with the Uttarakhand to enhance the tourism landscape of the both the states? ये इसके ऊपर हमारी लास्ट टाइम भी बात हुई थी। तो यहाँ पे उत्तराखंड और गोवा दोनों के बीच में यहाँ पे टाई अप हुआ है और दोनों के दोनों स्टेट मिलके टूरिज्म को प्रमोट करेंगे। एक स्टेट है कोस्टल स्टेट है और एक स्टेट है जो हिली एरिया में काम करता है। जहाँ पुष्कर सिंह धामी सर यहाँ पे सीएम है। What is the rank of India's AI supercomputer Airavat in the top 500 global supercomputer list? Supercomputer की लिस्ट है, ग्लोबल लिस्ट, और इसमें ऐरावत की अगर बात की जाए तो ऐरावत सेवेंटी फिफ्थ नंबर पे आता है। AI research analytics and knowledge assimilation, Airavat का, ऐरावत सीडैक पुणे के अंदर सिचुएटेड है, सबसे top most super computer world में। फ्रंटियर की बात करते जो यूएस से बिलोंग करता है, ध्यान रखिएगा। जी हाँ, Recently, Harris Park has renamed as a Little India. It is located in which country? ये कहाँ पे लोकेटेड है? बड़ा सिंपल है, मोदी साहब अभी रिसेंटली वहां पे गए थे, क्वाड की मीटिंग वहां होना था पर अनफॉर्चुनेटली वो मीटिंग नहीं हो पाई because US president वहां पे प्रेजेंट नहीं हो सके थे। सो आंसर इज ऑस्ट्रेलिया की बात करते हैं। जी हाँ, बहुत बढ़िया। Next, consider following statement, चलो इसका आंसर कर दीजिएगा। Uh, Zimbabwe ranked the most miserable country in the Hanks annual misery index. India ranked 113 and Japan emerged as the least miserable. So miserable uh, एक इंडेक्स प्रेजेंट किया गया Hanks annual report के द्वारा। इसमें सबसे ज्यादा मिजरेबल कंट्री जिम्बाब्वे। Uh, पहला पॉइंट यहाँ पे सही है, uh, और बाकी पॉइंट्स के ऊपर एक बार यहाँ पे बात कर ही लेते हैं। जी हाँ, इसका रिपोर्ट ओपन कर लेंगे। उम्मीद करता हूँ कि यहाँ पे चीजें सही तरीके से ओपन हो जाए। ओके, यहाँ पे एड ब्लॉकर की बात आ रही है, कोई बात नहीं। Fine. Yes, Hanks annual misery index की बात करते हैं, सबसे ज्यादा मिजरेबल कंट्री जिम्बाब्वे। इंडिया की बात करेंगे तो इंडिया यहाँ पे आता है 103, 103 रैंक इंडिया की आती है। सबसे least miserable is Switzerland, Switzerland, Kuwait, Ireland, ये लीस्ट मिजरेबल कंट्रीज है, ध्यान रखिएगा। सबसे ज्यादा मिजरेबल। करप्शंस कितने हैं, जीडीपी कैसे जा रहा है, यहाँ पे आपका लेंडिंग रेट कैसे वर्क कर रहा है, इन्फ्लेशन कैसा, ये सारी चीजें यहाँ पे नॉर्मली चेक की जाती है। मोस्टली इन्फ्लेशन, लेंडिंग रेट, आपका जीडीपी और आपका अनएम्प्लॉयमेंट, ये मेजर फैक्टर है। बाकी भी फैक्टर्स वैसे चेक होते हैं पर these are the main factors. चलो आगे बढ़ते हैं। <clears throat> Doctor K Govind Raj has been elected as the president of which sports organisation? Doctor K Govind Raj, यहाँ पे सिंपल है, इसको फटाफट कवर कर लेते हैं। आंसर यहाँ पे है International Basketball Federation Asia. Basketball, India के बास्केटबॉल फेडरेशन के तो ये हेड है ही, पर एशिया लेवल पे भी अभी इनको हेड अपॉइंट किया गया। Is a politician, MLC member from Karnataka. Who has received the uh, honoris causa for noble work at the Apex Universities Jaipur. उनके द्वारा ये अवार्ड दिया गया और ये अवार्ड मिला है none other than Sonu Sood साहब की बात करते हैं। I am no Messiah is a name of the book, इनकी बुक है और uh, काफी अच्छा काम कोविड नाइनटीन के वक्त इनके द्वारा किया गया था। So he got this award. आगे बढ़ते हैं दोस्तों। यस, नेक्स्ट पॉइंट आपके स्क्रीन पे नेक्स्ट क्वेश्चन है, आंसर कर दीजिएगा। जी हाँ, who has won the gold in the International Jumping Meeting 2023 at the Kallithea in Greece? Jumping event के अंदर किसे गोल्ड मिला है? So answer is Murali Shri Shri Shankar की बात करते, he got the gold medal in this particular event. Okay, चलो next question. Who has been appointed as a tennis ambassador of Sony Sports Network? छह ग्रैंड स्लैम्स इनको मिले हैं, तीन ग्रैंड स्लैम मिक्स डबल्स के अंदर, तीस तीन ग्रैंड स्लैम्स डबल्स के अंदर, तो ऐसे छह ग्रैंड स्लैम के विनर है। सानिया मिर्जा मैम की बात करेंगे, सो सोनी स्पोर्ट्स के द्वारा इनको टेनिस का एम्बेसडर अपॉइंट किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन के ऊपर दोस्तों ये रहा। Yes, Kurumurthy T Kannan passed away recently, who was he? ये कौन थे? जी हाँ, लास्ट टाइम डिस्कस किया था, industrialist from Tamil Nadu and Madurai temple के Thakkar means trustee, one of the trustee of Madurai temple, ये भी पॉइंट हमने लास्ट टाइम डिस्कस किया था। चलो आगे बढ़ते हैं। Indian Railway handed over 20 broad gauge locomotive to which country as a part of grant assistance programme? 20 broad gauge, इसके पहले 10 ब्रॉड गेज हम पहले भी प्रोवाइड कर चुके हैं और आंसर यहाँ पे करेंगे बांग्लादेश। बांग्लादेश की बात की जाएगी। एक और पॉइंट रिवीजन के तौर पे वापस एक बार आपको बता देता हूँ, लास्ट टाइम ऐसे डिस्कस किया था हमने, वो पॉइंट एक बार वापस डिस्कस कर लेते हैं। देखिए, इसके पहले 10 ब्रॉड गेज जो ट्रेन है हमने 2022 में इनको प्रोवाइड की हुई है। आ, <clears throat> हमारे और इस कंट्री के बीच में कुछ आ, रेलवे भी चलती है जिसका, जिसमें सॉरी 2020 में हमने 10 लोकोमोटिव गिफ्ट की थी 2020 में, ओके। इसके अलावा पैसेंजर ट्रेन जो चलती है, एक कोलकाता टू ढाका जिसको मैत्री एक्सप्रेस नाम दिया गया, एक कोलकाता टू खुलना जिसे बंधन एक्सप्रेस नाम दिया गया, एक न्यू जलपाईगुड़ी टू ढाका जिसे मिथाली एक्सप्रेस नाम दिया गया है। सो मैत्री एक्सप्रेस, then बंधन एक्सप्रेस और उसके अलावा मिथाली एक्सप्रेस, ऐसी तीन ट्रेन है जो चलती है और हंड्रेड्स ऑफ कार्गो ट्रेन तो ये मंथली बेसिस पे दो कंट्रीज के बीच में चलती है। ठीक है, आगे India and which country have signed agreement in the field of mobility and migration with a view to encouraging the orderly movement of students, researchers, professionals and academics? So yes guys, answer कर दीजिएगा। सो, ये मोबिलिटी के लिए, और मोबिलिटी का एग्रीमेंट रिसेंटली मोदी साहब ऑस्ट्रेलिया गए थे और उसी के साथ ये एग्रीमेंट साइन हुआ है ताकि स्टूडेंट्स, रिसर्चर्स, प्रोफेशनल्स ये इजीली एक दूसरे कंट्री में मोबाइल हो सके या माइग्रेट कर सके, इसी पर्पस के लिए। जी हाँ, which state is set to declare itself is a first total e govern state? सबसे पहला ई गवर्न स्टेट, सारी पॉलिसीज ये ई, अ, या फिर डिजिटल तरीके से इंप्लीमेंट की जाती है। Answer is none other than Kerala की बात करेंगे। पिनराई विजयन सर यहाँ पे सीएम है। Who has virtually inaugurated the Delhi Dehradun Vande Bharat Express? और रिसेंटली आसाम के अंदर भी पहला वंदे भारत एक्सप्रेस स्टार्ट हुआ है। और वंदे भारत एक्सप्रेस का इनॉग्रेशन ऑलवेज, चाहे वर्चुअली चाहे फिजिकली, मैंने लास्ट टाइम भी कहा था, will be always done by the prime minister of India Modi साहब की बात की जाएगी। Next, Which of the following country will introduce the mandatory health labeling of alcohol drinks, warning with links to cancer, liver disease and the risk of drinking while pregnant? तो ये किसके द्वारा रिसेंटली से इंट्रोड्यूस किया गया? जी answer of this question is Ireland. Ireland की बात करते हैं, Dublin is the capital of this particular country. चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ जाता हूं। India's GDP will cross 3.5 trillion in 2022 uh, and is projected to remain the fastest growing G20 economy over the next few years. ये स्टेटमेंट किसके द्वारा दिया गया? बड़ा पॉजिटिव स्टेटमेंट है। This statement is given by Moody's, इनके द्वारा स्टेटमेंट दिया गया। एक जमाना था मूडीज ने इंडिया के बारे में काफी निगेटिव बातें की थी and now they are saying that India is a fastest growing economy, US based financial firm है। जी हाँ, आगे बढ़ते हैं। <clears throat> Which company has launched the Nifty 200 uh, Momentum 30 Index Fund and open-ended scheme? जी हाँ, आंसर कर दीजिएगा। निफ्टी, निफ्टी ये नेशनल स्टॉक एक्सचेंज से बिलोंग करता है, टॉप 50 कंपनियों का एक इंडेक्स है। निफ्टी जूनियर भी होता है, निफ्टी 100 भी है, निफ्टी 200 भी है। तो निफ्टी 200 में 200 कंपनियां आती है जो नेशनल स्टॉक एक्सचेंज में लिस्टेड है। तो उनके हिसाब से ये म्यूचुअल फंड का इंडेक्स क्रिएट किया गया and created by none other than Kotak Mahindra Assets के द्वारा इसे बनाया गया है। ध्यान रखना, Nifty this is the index belongs to National Stock Exchange, India का पहला national level stock market. India का ओवरऑल पहला स्टॉक मार्केट इज बीएसई, पर पहला national level stock market is National Stock Exchange NSE की बात की जाएगी। Which IIT has signed an MOU with the Yes Bank to provide a crucial support to startup incubated at SIIC? या स्टार्टअप इनोवेशन इंक्यूबेशन सेंटर की बात करते हैं और ये सेंटर क्रिएट जो किया गया है ये बाय आईआईटी कानपुर क्रिएट किया। सो आईआईटी कानपुर का ये एसआईआईसी है जहां पे यस बैंक सपोर्ट करेगी किसी स्टार्टअप को, क्योंकि स्टार्टअप्स यहाँ पे अपने आप को ग्रो करते हैं तो उसके लिए उनको पैसों की भी जरूरत पड़ती है, तो यस बैंक उनको यहाँ पे लोन प्रोवाइड करेगा।
Next question, Tata Chemical Board has reappointed R Mukundan as MD CEO. Tata Chemical Board का हेडक्वार्टर कहाँ पे है? Tata Chemical Board headquarter is in Mumbai. Mostly Tata companies Mumbai से ही वर्क करती है। इंडिया का सबसे टॉप मोस्ट ब्रांड टीसीएस है। अभी कुछ दिनों पहले हमारी बात भी हुई थी उसी टॉपिक को लेके, ठीक है। <clears throat> जी next question, who has been appointed as the brand ambassador of the Tripura Tourism? Tripura Tourism के नए ब्रांड एम्बेसडर किसे अपॉइंट किया गया? सिंपल सा क्वेश्चन आपके सामने है। जी हाँ, हम यहाँ पे बात करेंगे सौरभ दा की। सौरभ गांगुली साहब को अपॉइंट किया गया है। दोस्तों बीसीसीआई के प्रेजेंट प्रेसिडेंट कौन है? उनका नाम जल्दी से कमेंट सेक्शन में डाल दीजिए। बीसीसीआई के राइट नाउ प्रेसिडेंट कौन है? जी हाँ, who has won the International Booker Prize for Time Shelter? Time Shelter नाम की बुक है, इसके लिए इंटरनेशनल बुकर प्राइज से इनको नवाजा गया है। आंसर इज जॉर्जी गोस्पोडिनोव की बात करेंगे। जॉर्जी गोस्पोडिनोव ये बल्गेरिया से बिलोंग करते हैं, याद रखना। लास्ट टाइम गीतांजलि श्री को ये अवार्ड मिला था जो इंडिया से बिलोंग करते हैं। टाइम शेल्टर ये बुक का तरफ नाम याद रखेगा, ये आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा। अभी तक किस किस इंडियंस को बुकर प्राइज और मैन बुकर प्राइज से नवाजा गया, उनके नाम यहाँ पे लिखे हुए लास्ट टाइम भी हमने डिस्कस किया था। थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं। International Missing Children's Day is observed every year on which day? International Missing Children's Day कब ऑब्जर्व किया जाता है? Children's Day is different and International Missing Children's Day is different. 20 नवंबर को हम चिल्ड्रंस डे मनाते हैं इंटरनेशनली एंड 14 नवंबर को nationally. Okay, Missing Children's Day हम नॉर्मली ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ मई को मनाते हैं। जी आगे बढ़ेंगे। वर्ल्ड थायराइड डे ये कब ऑब्जर्व किया जाता है? वर्ल्ड थायराइड डे हम लोग कब मनाते हैं, ये क्वेश्चन आपके सामने है। जी हाँ, इसे हम लोग मनाते हैं twenty fifth of May. It's not you it's your thyroid, ये यहाँ पे आ, उसका थीम रखा गया है, तो इसके तरफ भी ध्यान रखिएगा। चलो आगे बढ़ते हैं। The second Trade and Investment Working Group meeting under G20 India presidency has begun in which city? ये कहाँ पे स्टार्ट हुआ? ध्यान दीजिए, Trade and Investment Working Group का मीटिंग है। ऑब्वियसली यहाँ पे पीयूष गोयल साहब की मिनिस्ट्री बहुत बड़ा रोल प्ले करेगी एंड बेंगलुरु के अंदर इसे ऑर्गेनाइज किया गया। बेंगलुरु में जी ट्वेंटी के फाइनेंस मिनिस्टर्स और सेंट्रल बैंक गवर्नर्स का भी मीटिंग ऑर्गेनाइज किया गया था। ये भी पॉइंट आपको अच्छे से पता ही होगा। वैसे आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। जी हाँ, Disaster Risk Reduction Working Group का मीटिंग कहाँ पे हुआ? एनवायरमेंट वर्किंग ग्रुप का भी मीटिंग यहीं पे था actually. So answer is Mumbai. Mumbai में से ऑर्गेनाइज किया गया। चलो आगे बढ़ते हैं। तो सिंपल सिंपल क्वेश्चंस थे। शासन आपल्या दार, दारी, this is started by which state? जी हाँ, answer is Maharashtra. Eknath Shinde sir CM है एंड रमेश बैस सर यहाँ पे गवर्नर है।
चलो, which company has launched GRSE Accelerated Innovation Nurturing Scheme के ये किसके द्वारा लॉन्च किया गया? चलो बता दीजिएगा। GRSE Accelerated Innovation Nurturing Scheme की बात करेंगे। GRSE is basically Garden Reach Ship Builders Engineers Limited नाम की कंपनी है और इस कंपनी, ये company one of the oldest company है और जिस कंपनी को 1960 में गवर्नमेंट ने अपने कंट्रोल में लिया। कोलकाता में इस कंपनी का हेडक्वार्टर, उनके द्वारा ये जो शिपिंग इंडस्ट्री में अलग-अलग स्टार्टअप कंपनियां काम कर रही है उनके लिए इसकी शुरुआत की गई। Which state CM has formally launched the 5156 crore, uh, Machilipatnam port workers? के चलो बता दीजिएगा। सो यस, uh, अगर आपको ये पोर्ट पता है तो आप आंसर कर पाएंगे। यहाँ पे आंसर आंध्र प्रदेश, जगनमोहन रेड्डी साहब की बात करेंगे। जल्दी से मुझे बताइए आंध्रा का नया कैपिटल सिटी क्या अनाउंस किया गया गवर्नमेंट के द्वारा? भले कोर्ट में केस चल रही होगी पर गवर्नमेंट ने अनाउंस कर दिया कि भाई ये हमारा नया कैपिटल सिटी होगा और बहुत जल्दी सारी चीजें इस सिटी में शिफ्ट की जा रही है। और यस, वाइजैग की बात करेंगे, Andhra Pradesh. Next, which state government has formulated the green hydrogen policy to promote the use of green hydrogen? 19,000 crore का green hydrogen policy already government भी अनाउंस कर चुका है और एक स्टेट है जिसने भी ग्रीन हाइड्रोजन पॉलिसी के ऊपर बात की है and the name of the state is none other than Himachal Pradesh. Sukhu sir यहाँ पे चीफ मिनिस्टर है, ध्यान रखिएगा। आगे बढ़ते हैं next question. India recently announced the plans to open its fourth consulate in which country? किस कंट्री में चौथा कॉन्सुलेट यहाँ पे ओपन किया जाएगा? ऑलरेडी यहाँ पे 3 कॉन्सुलेट बने हुए हैं, उनके कैपिटल सिटी में भी है, उनकी बड़ी सिटी, अ, <clears throat> Sydney और पर्थ में भी है और अभी ब्रिस्बेन के अंदर भी इसे क्रिएट किया जा रहा है। जी हाँ, हम ऑस्ट्रेलिया की बात कर रहे हैं। Next question, which of the following company has recently launched a bond platform for real retail investors in India? जो रिटेल इन्वेस्टर जिनको गवर्नमेंट बॉन्ड में इन्वेस्ट करना है, कॉर्पोरेट बॉन्ड में इन्वेस्ट करना है या किसी और बॉन्ड्स में इन्वेस्ट करना है, वो डायरेक्टली इस प्लेटफॉर्म के थ्रू अपने इन्वेस्टमेंट को कैरी फॉरवर्ड कर सकते हैं। सो बड़ा अच्छा है, इजी तरीके से लोग इन्वेस्ट कर पाएंगे और पेटीएम मनी के द्वारा रिसेंटली इसकी शुरुआत की गई है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन भी काफी इजी है, आराम से आप लोग आंसर कर पाएंगे। Which payment service company has recently launched RuPay credit card support on UPI in India? Ji answer कर दीजिएगा। RuPay credit card support की यहाँ पे बात हो रही है। Yes, answer is Google Pay. Google Pay की बात करते हैं। Google Pay, uh, started this. Again RuPay credit card ये यूपीआई से अलाउड है, बाकी क्रेडिट कार्ड अलाउड नहीं है। मास्टर कार्ड होगा, Visa, American Express is not allowed, but RuPay is allowed. Uh, फिलहाल 13 बैंक्स यहाँ पे लिंक है। <clears throat> Jayaprakash and Monal D Choksi were elected as a president and secretary of Swimming Federation of India. Swimming Federation of India का हेडक्वार्टर कहाँ पे, ये क्वेश्चन आपके सामने है। जी आंसर कर दीजिएगा। अ, Yes, answer of this question is Ahmedabad के अंदर इसका हेडक्वार्टर है। Next question, Tokyo Olympic gold medalist Neeraj Chopra has achieved the number 1 ranking in the men's javelin. So इन्होंने, अ, इनका टोटल, अ, पॉइंटर्स कितना है? सो 1455 पॉइंट्स के साथ ही become the world's, top most javelin thrower. काफी बड़ा अचीवमेंट है, no doubt about that. Next question, जी हाँ, which of the following state is hosting Khelo India University Games? बड़ा इजी क्वेश्चन है आपके लिए। खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स कौन से स्टेट के द्वारा होस्ट किया जा रहा है? यस, एवरीवन नोज। यहाँ पे बात करेंगे उत्तर प्रदेश की। जल्दी कमेंट सेक्शन में इसके मैस्कॉट का नाम बता दीजिएगा, इसका मैस्कॉट क्या है। खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम सबसे पहले ओडिशा में ऑर्गेनाइज किए गए, देन कर्नाटका के अंदर। ये थर्ड गेम्स है जिसे यूपी के अंदर ऑर्गेनाइज किया जा रहा है। मल्टीपल लोकेशंस पे इसे खेला जाएगा। ओके जी हाँ, Jeetu is the mascot, no doubt. आगे बढ़ते हैं। Commonwealth Day is observed every year on 24th of May. What is the theme of the Commonwealth Day? Commonwealth का मतलब है जिन कंट्रीज के ऊपर अंग्रेजों ने राज किया वो नॉर्मली कॉमनवेल्थ कहलाई जाती है। सो यहाँ पे answer is forging a sustainable and peaceful common future की बात यहाँ पे की जाएगी। जी हाँ, Who has become the first state to provide government funded air travel for the pilgrimage under Mukhyamantri Tirth Darshan Yojana? जी हाँ, आंसर कर दीजिएगा। जी, मध्य प्रदेश की बात करते हैं। मामा जी, अ, शिवराज सिंह चौहान साहब की यहाँ पे गवर्नमेंट है और इन्हीं के गवर्नमेंट के द्वारा इसकी शुरुआत की गई। जी, एब्सोल्युटली राइट। चलो दोस्तों, answer, uh, next question. PM Narendra Modi has addressed the 76th session of the World Health Assembly in which country? Uh, virtually organize किया, वर्चुअली एड्रेस किया मोदी साहब के द्वारा। डब्ल्यू एच ओ का headquarter is in Geneva Switzerland, यहाँ पे इसके द्वारा ऑर्गेनाइज किया गया। हमारे मनसुख मांडविया साहब ने पार्टिसिपेट तो किया था, पर मोदी साहब ने यहाँ पे वर्चुअली पार्टिसिपेट किया। जी हाँ, नेक्स्ट क्वेश्चन बड़ा इंपॉर्टेंट है, आंसर कर दीजिएगा। PM Modi inaugurated the new parliament building, installed historical sculpture called Sengol near the Rashtrabhasha, uh, sorry, Rajya Sabha speaker chair, Lok Sabha hall triple eight based on the lotus, Rajya Sabha 384 based on the peacock, Lok Sabha come accommodate 1272 seats for the joint meeting. Building has been constructed by Tata Project and the Modi laid the foundation stone of the new building in Jan 2020. कौन सा करेक्ट है? देखिए, पहला तो रॉन्ग है बिकॉज लोकसभा स्पीकर होते, राज्यसभा स्पीकर नहीं होते, राज्यसभा में चेयरमैन होते और सेंगोल लोकसभा स्पीकर के बगल में ही इंप्लीमेंट किया गया है। Lotus theme is for Rajya Sabha, peacock theme is for the Lok Sabha. आपने कलर अगर देखा तो उससे आपको समझ में आया होगा। Fourth point is absolutely right, fifth point is also absolutely right, sixth point is wrong because December 2020 में इसका फाउंडेशन स्टोन रखा गया था। तो आंसर आपका यहाँ पे 4 और 5 बन जाता है।
Which of the following country has recently celebrated Bhoto Jatra festival? Bhoto Jatra festival कहां पे सेलिब्रेट किया गया? आंसर इज नेपाल। और नेपाल 2025 को टूरिज्म ईयर के तौर पे सेलिब्रेट करने वाला है, ये भी पॉइंट हमने लास्ट टाइम डिस्कस किया था। Last question of the day, which bank has launched Sarthi, a digital onboarding journey to enable electronic data capture और point of sale merchant for the merchant. Sarthi है जहां पे छोटे बड़े दुकानदारों के लिए काफी हेल्पफुल रहेगा। तो आंसर इज एक्सिस बैंक की बात करेंगे, अमिताभ चौधरी सर यहाँ पे हेड है। जी थैंक यू वेरी मच। ये सेशन रिकॉर्डेड मैनर में आपके सामने था, पर क्वेश्चंस रिवाइज करना, डिस्कस करना बहुत जरूरी था। सेशन को लाइक जरूर कीजिएगा and will see you in the next session. मुलाकात होगी आपके साथ अभी डायरेक्टली ऑन मंडे। मंडे से आपसे हम रूबरू करेंगे। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।